हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में देखेंगे vitamins के बारे में, कौन से vitamins किस नाम से जाने जाते हैं, वो किन किन चीज़ों से हमें मिलते हैं और उनका काम क्या है। तो चलो देखते हैं। पहला है विटामिन ए, जिसको रेटिनॉल बोलते हैं, और इसके जो स्रोत हैं वो हैं कलेजी, अंडे की जर्दी, घी, दूध, मक्खन, क्रीम। और बीटा कैरोटीन जो मिलते हैं वो मिलते हैं पीले व लाल रंग की सब्जियों से और फल, हरी पत्तेदार सब्जियां। फल और जो फल कौन से कलर के, जो पीले और लाल रंग के होते हैं, और हरी पत्तेदार सब्जियां हैं, उनसे हमें क्या मिलता है, विटामिन ए। आगे देखते हैं इसका कार्य। एपिथेलियमी ऊतकों को स्वस्थ बनाए रखना। जो ऊतक, ये जो ऊतक हैं ये हमारी आँखों के अंदर, त्वचा के अंदर होते हैं, इनको स्वस्थ बनाए रखते हैं। मंद प्रकाश में देख पाने में सहायता करना, यानी कि जब प्रकाश कम होता है, रोशनी कम होती है, तब ये देख पाने में हमारी सहायता करते हैं, क्योंकि ये आँखों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है विटामिन ए। हड्डियाँ तथा कोमल ऊतकों की वृद्धि, हमारी जो हड्डियाँ होती हैं, ये जो हमारे कोमल ऊतक होते हैं, उनकी वृद्धि में भी ये सहायक है। कौन सा विटामिन? विटामिन A. Second देखते हैं विटामिन डी। त्वचा व धूप की क्रिया से जो हमें सूर्य की किरणें हैं, सूर्य की रोशनी है, उससे हमें मिलता है वो विटामिन है विटामिन डी। पशुजन्य खाद्य पदार्थ, यानी कि वैसे वो पदार्थ जो हमें पशुओं से मिलते हैं, जैसे अंडा, मक्खन, मछली और मछली के यकृत का तेल, इनसे हमें क्या मिलता है? विटामिन डी। सबसे ज़्यादा हमें धूप से मिलता है और ये हड्डियों के लिए ज़रूरी है। इसके जो कार्य हैं वो देखते हैं। कैल्शियम तथा फास्फोरस का अवशोषण करता है। हमारे शरीर के अंदर जो कैल्शियम और फास्फोरस हमें मिलता है उसका अवशोषण करता है और इससे हड्डियां मजबूत बनती हैं। कैल्शियम व फास्फोरस का हड्डियों में निक्षेपण, यानी कि जो कैल्शियम और फास्फोरस हमारी हड्डियों के लिए ज़रूरी होता है उसका अवशोषण कौन करता है? विटामिन डी। और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है कैल्सीफेरोल। विटामिन डी का नाम है कैल्सीफेरोल। आगे देखते हैं विटामिन ई।
जो विटामिन ई होता है वो हमें मिलता है वनस्पति तेल से, साबुत अनाज से। वो वनस्पति तेल है वो मूंगफली का, तिल का, बादाम का ये हो सकता है। साबुत अनाज, गहरी हरी पत्तेदार सब्जियां जिनका रंग गहरा हरा हो, दालें तथा गिरीदार फल तथा तिलहन। गिरीदार फल और तिलहन जैसे तिल, मूंगफली और बादाम, इस तरह की चीज़ों से क्या मिलते हैं? विटामिन ई। और इसका कार्य क्या है? भोजन व शरीर में वसा अम्ल, विटामिन ए तथा सी को नष्ट होने से बचाना। इसका कार्य है हमारे शरीर में जो वसा अम्ल होते हैं, विटामिन ए होता है और विटामिन सी होता है, उसको नष्ट होने से ये बचाता है। और इसका वैज्ञानिक नाम है टोकोफेरोल। क्या है इसका वैज्ञानिक नाम? विटामिन ई का वैज्ञानिक नाम है टोकोफेरोल। और ये याद रखना, ये जो विटामिन हम पढ़ रहे हैं ये वसा में घुलनशील है, वसा में घुलनशील है जो वो हम विटामिन पढ़ रहे हैं। और लास्ट विटामिन है जो वसा में घुलनशील है वो है विटामिन के। गहरी हरी पत्तेदार सब्जियां किससे मिलता है ये? गहरी हरी पत्तेदार सब्जियां, अंडे की जर्दी, कलेजी, इन चीज़ों से ये मिलता है। और ये हमारे शरीर में भी बनता है, कहाँ पर? छोटी आंत में बैक्टीरिया द्वारा विनिर्माण। इसका बैक्टीरिया द्वारा विनिर्माण होता है, कहाँ होता है? छोटी आंत में, जहाँ पर सबसे ज़्यादा भोजन रहता है छोटी आंत में, वहाँ इसका निर्माण होता है। कौन से विटामिन का? विटामिन के का। इसके कार्य देख लेते हैं। रक्त जमने में सहायता करता है। इसको क्या बोलते हैं? इसका नाम एक है फिलोक्विनोन, इसका जो वैज्ञानिक नाम है। तो ये हमने चार जो पढ़े हैं vitamin, vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के, जो क्या है? वसा में घुलनशील। और अब हम देखेंगे ऐसे विटामिन जो जल में घुलनशील होते हैं। चलो देखते हैं। ये है विटामिन, ये खाद्य स्रोत और ये कार्य। ये है थायमिन या बी वन, विटामिन बी जो है उसका पार्ट है ये, और इसको थायमिन बोलते हैं। साबुत अनाज में मिलता है, दालों में, गिरीदार फलों में, अंडे की जर्दी और मांस से ये हमें मिलता है। और ये इसके कार्य हैं कार्बोज के चयापचय यानी कि मेटाबॉलिज्म में सहायता करता है। आगे देखते हैं, राइबोफ्लेविन, जिसको विटामिन बी टू भी बोलते हैं, ये हमें मिलता है हरी पत्तेदार सब्जियों से, दूध से, अंडा से और कलेजी और गुर्दे का मांस। इन चीज़ों से हमें मिलता है ये विटामिन बी टू। इसके कार्य क्या हैं? कार्बोज, वसा तथा प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म में ये सहायता करता है। ओके, आगे देखते हैं। आगे है नियासिन, ये भी एक विटामिन है। ये मिलता है अनाज, दालें, दूध, गिरीदार फल, तिलहन, विशेष अंगों का मांस तथा मछली। इन चीज़ों से ये है नियासिन जो विटामिन है, ये मिलता है। और इसके जो कार्य हैं वो है कार्बोज, वसा एंड प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म में ये सहायता करता है, यानी कि इनके पाचन में, इनको पचाने में सहायता करता है। शरीर में इन चीज़ों की ज़रूरत होती है और इनके अवशोषण में ये सहायता करता है। फॉलिक अम्ल, ये मिलता है साबुत अनाज, हरी पत्ते वाली सब्जियां, दूध, अंडा, कलेजी और गुर्दे का मांस, इन सब चीज़ों से मिलता है फॉलिक अम्ल। इसे फॉलिक एसिड भी बोलते हैं। इसका कार्य है अस्थि मज्जा जो बोन मैरो होती है उसमें लाल रुधिर कणिकाओं यानी कि आरबीसी, रेड ब्लड सेल के निर्माण में ये मदद करता है। कौन? फॉलिक अम्ल, जिसके अंदर रक्त की कमी हो जाती है, आरबीसी की कमी हो जाती है, उनको फॉलिक एसिड की गोलियां दी जाती हैं। तो ये भी एक क्या है? विटामिन। आगे देखते हैं विटामिन बी ट्वेल्व। ये हमें मिलता है पशुजन्य खाद्य पदार्थों से, जैसे दूध, अंडा और विशेष अंगों का मांस। और जो इसका कार्य होता है वो होता है अस्थि मज्जा यानी कि बोन मेरो में लाल रुधिर कणिकाओं के निर्माण में मदद करना, आरबीसी के निर्माण में ये मदद करता है। और इसका एक काम है पाचन तंत्र तथा तंत्रिका तंत्र के सुचारू रूप से कार्य करने में सहायता करना। जो हमारा पाचन तंत्र है, जो हमारी तंत्रिका तंत्र है, उसके सुचारू रूप से कार्य करने में ये क्या करता है? सहायता करता है। आगे देखते हैं विटामिन सी, जिसको बोलते हैं एस्कॉर्बिक अम्ल। वैज्ञानिक नाम इसका है एस्कॉर्बिक अम्ल। ये मिलता है खट्टे फलों से, आंवला में सबसे ज़्यादा होता है, तो ये आंवला, अमरूद, हरी पत्तेदार सब्जियां, टमाटर, हरी मिर्च और शिमला मिर्च, इन सब चीज़ों से ये हमें मिलता है जो है विटामिन सी।
इसका कार्य है घाव को जल्दी भरने में मदद करना। ये क्या करता है? घाव को जल्दी भरने में मदद करता है। लौह तत्व के अवशोषण में सहायता करता है। ये क्या करता है? लौह जो तत्व होता है हमारे शरीर के अंदर, उसके अवशोषण में सहायता करता है। उसका अवशोषण होता है शरीर के अंदर तो उसका अवशोषण में क्या करता है? ये सहायता करता है। और एक काम है इसका, कुछ आवश्यक पदार्थों को नष्ट होने से बचाने में। कुछ आवश्यक पदार्थ हमारे शरीर के अंदर होते हैं जिनको नष्ट होने से बचाने का कार्य भी कौन करता है? विटामिन सी। तो इस तरह हमने जाना कौन कौन से विटामिन हैं जो वसा में घुलनशील हैं, जैसे vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए। ये हैं वसा में घुलनशील। और कुछ विटामिन हैं जो जल में घुलनशील हैं, वो है विटामिन बी और विटामिन सी। तो हमने Vitamins के बारे में पढ़ा इस वीडियो में। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।